रिलैक्सेशन के बारे में बात करना है सीए फाउंडेशन इंटरमीडिएट फाइनल का एग्जाम अगर आप लोग मई जून 24 में दे रहे हो तो ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। ये मेरा फाइनल अपडेट है। लगातार बच्चों का डाउट आ रहा है, कुछ लोग तो परेशान हो जा रहे हैं, तो ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। और हाँ, वीडियो में स्टार्ट करने से पहले जो न्यू कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं या न्यू कोर्स में कन्वर्जन कर रहे हैं, इसके बारे में बात करना है। आप लोगों को ऑलरेडी पता है जिनको, वो लोग वीडियो को स्किप कर दीजिए और जिनको डाउट हो रहा है वो वीडियो को आगे कंटिन्यू कीजिए। मैंने तो बता दिया ना वीडियो के स्टार्टिंग में क्या टॉपिक है। सबसे पहले आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, CA foundation intermediate final new course का मई जून 24 का exam form filling already start हो चुका है। 2 फरवरी 2024 इससे स्टार्ट हुआ और आखिरी डेट है 23 फरवरी। विथ लेट फाइन आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो 2 मार्च तक, चाहे आप रिपीटर हो या first time exam form fill करने वाले हो, सब लोगों का एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। एक ही तरीके से एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है। कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो लोग रिपीटर है, कन्वर्जन नहीं कर पाए या कन्वर्जन किए थे, पेंडिंग में शो कर रहा है उनका एप्लीकेशन, शो करने दो, क्योंकि सब लोगों का रिलैक्सेशन प्रोवाइड कर दिया गया है, सब लोगों का ऑटोमेटिक कन्वर्जन हो चुका है। तो सबसे पहले ये काम करो कि जाओ और अभी के अभी एग्जाम फॉर्म फिल करो। सीए फाउंडेशन न्यू कोर्स में कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, इंटरमीडिएट में कैसे फिल करना, फाइनल में कैसे फिल करना, डायरेक्ट एंट्री का कैसे फिल करना, यूनिट वाइज कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, सारे टॉपिक पे मैंने वीडियो बना दिया है। तो प्लीज वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को देख करके एग्जाम फॉर्म फिल कर लीजिए। क्या एग्जाम फॉर्म डेट एक्सटेंड हो सकता है क्या? जिसका जवाब है जी नहीं, एग्जाम फॉर्म डेट एक्सटेंड नहीं होगा। आप लोग अगर लेट करोगे एग्जाम फॉर्म फिल कर ही नहीं पाओगे। तो जल्द से जल्द आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कीजिए, बात को समझिए और जल्द से जल्द आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल करें। अब जो मेरे पास डाउट आ रहा है वो मैक्सिमम लोगों का डाउट आ रहा है, उनको समझ में नहीं आ रहा, तो ध्यान से बातें को सुनते रहिए। जब मैंने अपने वीडियो में बता रखा था कि अगर आप लोग न्यू कोर्स में जाओगे फाइनल में तो C O N F I N 23 show करेगा, इंटरमीडिएट में न्यू कोर्स के डैशबोर्ड पे शो करेगा C O N I N T 23 और फाउंडेशन का शो करेगा C O N F N D 23। S S P portal पे लॉगिन करोगे तो ऊपर में ही करेंट कोर्स में ये सब चीज शो करेगा। तो सीओ आगे में किसको लिखा होगा? जो लोग रिपीटर होंगे, ओल्ड कोर्स में रजिस्ट्रेशन करके न्यू कोर्स में कन्वर्जन किए होंगे या उनका ऑटोमेटिक कन्वर्जन हुआ होगा, तभी ये शो करेगा। लेकिन जो मेरे पास डाउट आता है, बोलते हैं कि न्यू एफ एन डी 23 लिखा आ रहा है, मेरे में तो सीओ लिखा नहीं आ रहा है, तो क्या मैं न्यू कोर्स में हूं या नहीं हूं? हो न्यू कोर्स में। अगर आपके आगे में कोर्स डिटेल में लिखा ना रहे सीओ, तो इसका ये मतलब नहीं हुआ कि आप न्यू कोर्स में नहीं हो। अगर न्यू, न्यू एफ एन डी 23 लिखा हो या न्यू इंटर 23 या न्यू फाइनल 23, इसका मतलब यह है कि आप सीधा का सीधा न्यू कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो। इसीलिए डैशबोर्ड पे सीओएन नहीं लिखा रहा, ओल्ड कोर्स वाले को ही कन्वर्जन करने पे ऐसा कुछ लिखा रहा है। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। आप अगर न्यू कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो या न्यू कोर्स में कन्वर्जन कर रहे हो, चाहे ऑटोमेटिक ही कन्वर्जन हुआ होगा, कोई कंपलसरी नहीं है बुक ऑर्डर करना। जो लोग फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको फ्री में बुक मिलेगा, जो लोग कन्वर्जन कर रहे हैं उनको इंटरमीडिएट फाइनल का 1000 और फाउंडेशन का 500 में। ऑलरेडी इस सब टॉपिक पे वीडियो बना रखा है कैसे बुक ऑर्डर करना, लेकिन फिर भी कन्वर्जन करने के बाद या ऑटोमेटिक कन्वर्जन होने के बाद उनको कूपन अप्लाई नहीं हो रहा है, इतना दिन हो गया, then contact us पे जाओ, सीडीएस पोर्टल पे मेल आईडी प्लीज डिटेल में मेल कर दो सीडीएस पोर्टल पे। मैं क्या ही कह सकता हूं, लेकिन मेरे हिसाब से सबको कूपन अप्लाई हो, हो रहा है, तो प्लीज आप लोग एक बार देख लेना। जो लोग कूपन भी अप्लाई हो रहा है बुक ऑर्डर नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके कार्ड में प्रॉब्लम है, क्योंकि कार्ड से ट्रांजैक्शन होगा, तो प्लीज साइबर कैफे में जाइए, उनको बोलिए कि बुक ऑर्डर कर देने के लिए, वो लोग कर देंगे। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। कार्ड में क्या प्रॉब्लम होता है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन एक्टिवेट नहीं होगा, जिसके कारण से पेमेंट नहीं हो रहा होगा। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। डाउट क्लियर हो रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिए। अगर आपसे नहीं हो रहा है तो शहर में साइबर कैफे में जाओ, क्योंकि उनका कार्ड तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन तो डेली करते रहते हैं, तो उनका कार्ड तो एक्टिवेट ही होगा, तो वो लोग आसानी से पेमेंट कर देंगे। मेरे पास एक बच्चा एक वीडियो का लिंक भेजा जहां पे बताया जा रहा था 15 या 20 फरवरी तक ऑटोमेटिक कन्वर्जन होगा। उनको नॉलेज नहीं है, प्लीज ऑटोमेटिक कन्वर्जन हो चुका है, रिलैक्स रहो, आराम से पढ़ाई करो, सीधा एग्जाम फॉर्म फिल कीजिए और एग्जाम में अपीयर कीजिए मई जून 24 के एग्जाम में। All the best.
Chartered Studies launch कर दिया एमएस एक्सेल मास्टरी कोर्स, जो कि सात दिन का लाइव क्लासेस होगा। सर्टिफिकेट दिया जाएगा qualified CA from Big Four. ये लाइव क्लासेस होगा, साथ में रिकॉर्डेड फैसिलिटी अवेलेबल होगा, जिसका वैलिडिटी होगा वन ईयर्स। पूरा बेसिक्स टू एडवांस आप लोगों को सिखाया जाएगा, साथ में सर्टिफिकेट दिया जाएगा। आप लोग रेडी हो जाओ आर्टिकलशिप के लिए आगे चल के। ये लाइव बैच कब से स्टार्ट हो रहा है? 12 फरवरी 2024 से, और कब तक चलेगा? 18 फरवरी 2024 तक। आप चाहो तो रिकॉर्डेड लेक्चर भी देख सकते हो। जैसे ही आप इनरोल कर लोगे तो आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। क्लासेस के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन आपको उसी व्हाट्सएप ग्रुप में दिया जाएगा। सृष्टि मैम आप लोगों को सिखाएंगे एमएस एक्सेल मास्टरी कोर्स के बारे में, पूरा डिटेल में सिखाएंगे, पूरा जीरो लेवल से एडवांस तक जाएंगे। इनरोलमेंट का डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई एडिशनल डाउट हो तो व्हाट्सअप पे मैसेज करके पूछ सकते हो, सिर्फ कोर्स के रिगार्ड। तो ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर।